जय हिंद दोस्तों, welcome back to Army Boy YouTube channel. आज हम आर्मी का ओरिजिनल क्वेश्चन पेपर डिस्कस करेंगे। आर्मी जीडी का ओरिजिनल पेपर आपका होगा जिसमें हम पूरे 50 प्रश्न डिस्कस करेंगे। बता दूं आपको 23 फरवरी 2020 को ये आपका क्वेश्चन पेपर हुआ था, जो कि आप एआरओ चेक कर सकते हैं। जोराहट जनरल ड्यूटी का ये क्वेश्चन पेपर है। बात करते हैं, उससे पहले मैं आपको ओरिजिनल पेपर दिखा देता हूँ। ये सभी क्वेश्चन पेपर जो है मैंने आपके लिए टाइप कर लिए हैं एक अलग पीडीएफ में, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जिसमें आपको जो है अपना टारगेट लगाना है। आज के क्वेश्चन पेपर में प्रश्नों की संख्या 50 रहेगी, टारगेट आपके लिए 40 प्लस दे दिया गया है। और बता दूं उससे पहले ये पेपर जो है आपका औरंगाबाद, जोराहट और जीआरसी सेंटर और साथ में आरटी सेंटर में भी पूछा गया था। तो ये सभी सेंटर में आपका सेम क्वेश्चन पूछा गया था। स्टार्ट करते हैं सबसे पहले क्वेश्चन से। क्वेश्चन नंबर एक आता है, अंतर्राष्ट्रीय अहिंसा दिवस किस तारीख को मनाया जाता है? जो आपका अंतर्राष्ट्रीय अहिंसा दिवस है ये किस तारीख को मनाया जाता है? आंसर क्या रहेगा? ऑप्शन नंबर सी, 2 अक्टूबर को अंतर्राष्ट्रीय अहिंसा दिवस मनाया जाता है और इसी दिन आपकी गांधी जयंती भी होती है। क्वेश्चन नंबर दो है, भारतीय नकद मुद्रा के नोट किस शहर में छपते हैं? जो भारतीय नकद मुद्रा है इसके नोट किस शहर में छपते हैं? ऑप्शन आपको दिए हुए हैं, जल्दी से आंसर बताइए, सही आंसर क्या रहेगा? नासिक, ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर रहेगा। क्वेश्चन नंबर तीन है, इनमें से किसे the lady with the lamp के नाम से जाना जाता है? इनमें से किसे the lady with the lamp के नाम से जाना जाता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, क्वेश्चन बहुत बार पूछा जा चुका है आपके आर्मी और जीडी और ट्रेडमैन। तो जल्दी से आंसर बताइए, सही आंसर क्या रहेगा? फ्लोरेंस नाइटिंगेल को लेडी विद the lamp कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर चार है, पानीपत का तीसरा युद्ध किस वर्ष हुआ था? पानीपत का जो तीसरा युद्ध हुआ था ये किस वर्ष हुआ था? ऑप्शन आपके सामने है, जल्दी से आंसर बताइए, सही आंसर क्या रहेगा? तो सतारह सौ इक्यासठ, सतारह सौ इक्यासठ जो भी बता रहे हैं सही आंसर रहेगा। और याद रख लें, पूरी डेट तो वैसे नहीं पूछता, 14 जनवरी 1761 को जो है पानीपत का तीसरा युद्ध हुआ था। क्वेश्चन नंबर पांच है, फतेहपुर सिकरी किस शासक द्वारा बनाया गया था? फतेहपुर सिकरी जो है ये किस शासक द्वारा बनाया गया था? सही आंसर क्या रहेगा? ऑप्शन नंबर ए अकबर इसका सही आंसर रहेगा। क्वेश्चन नंबर छह है, संयुक्त राष्ट्र संघ का मुख्यालय कहां पर स्थित है? संयुक्त राष्ट्र संघ का मुख्यालय कहां पर स्थित है, जिसे हम यूएनओ भी कहते हैं, इसका मुख्यालय कहां पर स्थित है? तो सही आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर सी न्यूयॉर्क में स्थित है।
क्वेश्चन नंबर सात है, रूफ ऑफ द वर्ल्ड किस स्थान को कहा जाता है? रूफ ऑफ द वर्ल्ड किस स्थान को कहा जाता है? ऑप्शन आपके सामने है, जल्दी से आंसर बताइए, सही आंसर क्या रहेगा? तो रूफ ऑफ द वर्ल्ड या फिर दुनिया की छत जो है पामीर का पठार तिब्बत को कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर आठ है, भारत के अटॉर्नी जनरल की नियुक्ति कौन करता है? जो भारत के अटॉर्नी जनरल होते हैं इनकी नियुक्ति कौन करता है? जल्दी से आंसर बताइए, सही आंसर क्या रहेगा? तो भारत का राष्ट्रपति जो होता है ये अटॉर्नी जनरल की नियुक्ति करता है। क्वेश्चन नंबर नाइन है, निम्न में से कौन सी नदी का उद्गम स्थान अमरकंटक है? तो आपको बताना है किस नदी का उद्गम जो है ये अमरकंटक से होता है या फिर अमरकंटक की पहाड़ियों से होता है। ऑप्शन आपके सामने है, जल्दी से आंसर बताइए, सही आंसर क्या रहेगा। उससे पहले बता दूं, जो अटॉर्नी जनरल होता है इसकी नियुक्ति जो राष्ट्रपति होता है, ठीक है, धारा सात सौ, ठीक है, धारा छिहत्तर ए के तहत करता है, ठीक है। भारत का राष्ट्रपति अटॉर्नी जनरल की नियुक्ति जो है धारा छिहत्तर ए के तहत करता है। और जो अमरकंटक से नदी निकलती है वो आपकी कौन सी है? नर्मदा नदी। नर्मदा नदी का उद्गम स्थल जो है ये कहाँ पर स्थित है? अमरकंटक की पहाड़ियों में स्थित है। क्वेश्चन नंबर दस है, माई एक्सपेरिमेंट विद ट्रूथ पुस्तक के लेखक कौन है? माई एक्सपेरिमेंट विद ट्रूथ पुस्तक के लेखक कौन है? ऑप्शन आपके सामने है, जल्दी से आंसर बताइए दोस्तों, सही आंसर क्या रहेगा? माई एक्सपेरिमेंट विद ट्रूथ जो है ये महात्मा गांधी ने लिखी थी। क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, भारत में लोकसभा के चुनाव के कितने वर्षों बाद कराए जाते हैं? जो लोकसभा के चुनाव होते हैं ये कितने वर्षों के बाद कराए जाते हैं? सही आंसर क्या रहेगा? पांच वर्षों बाद लोकसभा के चुनाव करवाए जाते हैं। क्वेश्चन नंबर बारह है, इनमें से किसे अक्सर ब्लैक पर्ल कहकर भी संबोधित किया जाता है? यानी इनमें से किसे जो है ब्लैक पर्ल पर्ल कहकर भी जाना जाता है? सही आंसर क्या रहेगा? पेले जो है ये आपके फुटबॉल खिलाड़ी हैं जिन्हें ब्लैक पर्ल भी कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर तेरह है, गेटवे ऑफ इंडिया कहां पर स्थित है? बताने की जरूरत नहीं पड़ेगी, कल ये क्वेश्चन मैं आपसे पूछ भी चुका हूं। गेटवे ऑफ इंडिया जो है, ठीक है, याद रखें, गेटवे ऑफ इंडिया मुंबई में स्थित है। गेटवे इंडिया गेट, ठीक है, इंडिया गेट, इंडिया का गेट, याद रख लें, इंडिया का गेट जो है आपका दिल्ली में स्थित है।
क्वेश्चन नंबर चौदह है, ब्रह्म समाज की स्थापना किसके द्वारा करी गई थी? ब्रह्म समाज की स्थापना किसके द्वारा करी गई थी? ऑप्शन आपके सामने, जल्दी से आंसर बताइए, सही आंसर क्या रहेगा? ब्रह्म समाज की स्थापना जो है किसने करी थी? राजा राममोहन राय ने करी थी। क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, भारतीय संसद के ऊपरी सदन को क्या कहा जाता है? भारतीय सदन के ऊपरी सदन को क्या कहा जाता है या फिर ऊपरी सदन किसे कहा जाता है? तो राज्यसभा को जो है ऊपरी सदन कहा जाता है। भाग दो आपका सामान्य विज्ञान का आता है, पंद्रह क्वेश्चन रहेंगे। पहला क्वेश्चन है, एलपीजी सिलेंडर में किस गैसों का मिश्रण होता है? जो एलपीजी सिलेंडर होते हैं, ठीक है, एलपीजी सिलेंडर होते हैं, ये किन गैसों का मिश्रण होता है? तो सही आंसर क्या रहेगा? प्रोपेन और ब्यूटेन का मिश्रण होता है। क्वेश्चन नंबर सत्रह है, मनुष्य के शरीर में रक्त की मात्रा कितने प्रतिशत होती है? मनुष्य के शरीर में रक्त की मात्रा लगभग कितने प्रतिशत रहती है? सही आंसर क्या रहेगा? करीबन सात प्रतिशत होती है, ठीक है। पूरे शरीर के, ठीक है, शरीर के पूरे भार का सात प्रतिशत जो होता है ये हमारे शरीर में ब्लड होता है। क्वेश्चन नंबर अट्ठारह है, एक हॉर्स पावर डैश वाट के बराबर होता है। एक हॉर्स पावर जो होता है, ठीक है, हॉर्स पावर जो होता है ये कितने वाट के बराबर होता है? तो सात सौ छियालीस वाट के बराबर होता है। क्वेश्चन आपके सही करते रहे, आंसर आपको मैं जल्दी से बताता चलूंगा। लोहे को जंग लगने की क्रिया डैश कहलाती है, यानी लोहे में जंग लगने की जो प्रक्रिया होती है ये क्या कहलाती है? ऑप्शन आपके सामने है, जल्दी से बताइए सही आंसर क्या रहेगा। इसे हम रासायनिक प्रक्रिया भी कहते हैं या फिर ऑक्सीकरण भी कहते हैं। क्वेश्चन नंबर बीस है, आवृत्ति का मात्रक डैश होता है। आवृत्ति का मात्रक क्या होता है? तो आवृत्ति की यूनिट आपको बतानी है क्या होती है, सही आंसर क्या रहेगा? हर्ट्ज जो होती है, ठीक है, एच जेड या फिर हर्ट्ज जो होती है ये आवृत्ति का मात्रक होता है। क्वेश्चन नंबर इक्कीस है, इनमें से कौन एक चुंबकीय धातु है? ठीक है, इनमें से कौन एक अचुंबकीय धातु है, माफ करें अचुंबकीय धातु है। यहां से आपकी अचुंबकीय धातु पूछिए कौन सा सही आंसर रहेगा? तो याद रखें लोहा, निकल, कोबाल्ट जो होते हैं ये एक प्रकार के धातु होते हैं, ये आपके चुंबकीय होते हैं। टीन जो होती है आपकी एक प्रकार की अचुंबकीय धातु होती है।
क्वेश्चन नंबर 22 है, मनुष्य के रक्त का रंग लाल किसके कारण होता है? जो मनुष्य का रक्त होता है ये लाल किसके कारण होता है? सही आंसर क्या रहेगा जल्दी से बताइए। सही आंसर रहेगा हीमोग्लोबिन। हीमोग्लोबिन के कारण मनुष्य का रक्त जो होता है ये लाल होता है और हीमोग्लोबिन में आपका आयरन पाया जाता है। क्वेश्चन नंबर 23 है, मछली डैश के द्वारा सांस लेती है। मछली जो होती है किसके कारण सांस लेती है? सही आंसर क्या रहेगा? गलफड़ों द्वारा जो है सांस लेती है। क्वेश्चन नंबर 24 है, बादल वातावरण में इसलिए तैरते हैं क्योंकि उनमें डैश होता है। जो बादल होते हैं ये आसमान में किसके कारण तैरते हैं? जल्दी से आंसर बताइए, सही आंसर क्या रहेगा? कम घनत्व के कारण जो है बादल जो होते हैं ये आपके आसमान में तैरते हैं। तो ऑप्शन नंबर सी सही कर लें। क्वेश्चन नंबर 25 है, टाइफाइड किसके कारण होता है? जो टाइफाइड होता है ये किसके कारण होता है? ऑप्शन आपके सामने है, जल्दी से आंसर बताइए, सही आंसर क्या रहेगा? तो टाइफाइड आपका बैक्टीरिया के कारण होता है। क्वेश्चन नंबर 26 है, पाचन के पश्चात प्रोटीन किस में परिवर्तित हो जाता है? ये क्वेश्चन मेरे ख्याल से आपका 27 दिसंबर वाले एग्जाम में पूछा जा चुका है। पाचन के पश्चात जो प्रोटीन होता है ये किस में परिवर्तित हो जाता है? तो सही आंसर क्या रहेगा? अमीनो एसिड में या फिर अमीनो अम्ल में परिवर्तित हो जाता है। क्वेश्चन नंबर 27 है, जीवन की मूलभूत इकाई डैश है। यानी हमारे जीवन की जो मूलभूत इकाई होती है वह ये कौन सी होती है? जल्दी से आंसर बताइए, सही आंसर क्या रहेगा? कोशिका जो होती है ये जीवन की मूलभूत इकाई होती है। क्वेश्चन नंबर 28 है, प्रकाश संश्लेषण डैश में अधिकतम होता है। प्रकाश संश्लेषण जो होता है ये किस रंग, रंग में सर्वाधिक होता है? तो ऑप्शन पर डिपेंड करता है ये क्वेश्चन। सही आंसर रहेगा हरे रंग में सर्वाधिक होता है। अगर सबसे अधिक पूछा जाए जिसमें आपका लाल रंग पूछा जाए, ठीक है, वैसे याद रखना है प्रकाश प्रकाश संश्लेषण प्रकाश संश्लेषण क्रिया जो होती है ये सबसे अधिक लाल रंग में होती है और सबसे कम बैंगनी रंग में होती है। तो लाल रंग आपका ऑप्शन में नहीं था, तो डिपेंड करता है ऑप्शन पर, सही आंसर क्या रहेगा, हरा रंग इसका सही आंसर रहेगा। क्वेश्चन नंबर 29 है, मनुष्य के शरीर का प्रमुख श्वसन अंग कौन सा होता है? मनुष्य के शरीर का प्रमुख श्वसन अंग कौन सा है? तो सही आंसर क्या रहेगा, जल्दी से सही आंसर बताइए। सही आंसर रहेगा फेफड़े। फेफड़े जो होते हैं मनुष्य के शरीर का श्वसन का प्रमुख अंग होता है। क्वेश्चन नंबर 30 है, पागल कुत्ते के काटने से कौन सी बीमारी होती है? पागल कुत्ते के काटने से हमें कौन सी बीमारी होती है? तो सही आंसर क्या रहेगा, जल्दी से सही आंसर बताइए। रैबिस नामक बीमारी जो है ये कुत्ते के काटने से होती है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे स्टार्ट होते हैं मैथ के क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन मैथ का आता है, यदि आयताकार क्षेत्र का क्षेत्रफल 560 सेंटीमीटर स्क्वायर है और इसकी एक भुजा कितनी है, 20 सेंटीमीटर है, तो आपको क्या बताना है, आपको जो है परिमाप ज्ञात करना है। अब जल्दी से आंसर बता दीजिए, इसका सही आंसर क्या रहेगा। थोड़ा सा टाइम दूंगा, जल्दी से आपको आंसर बताना है, सही आंसर क्या रहेगा। तो इसका जो सही आंसर रहेगा आपका 96, इसका सही आंसर रहेगा। किस तरह से होगा अब जल्दी से आपको बता दे रहा हूँ। आयत आपकी इस तरह से होती है, इसका क्षेत्रफल होता है ए बी और इसका परिमाप ज्ञात करने का फॉर्मूला होता है two A plus B. A B क्षेत्रफल कितना होता है, क्षेत्रफल आपको दिया है 560 है और इसका फॉर्मूला होता है ए बी। इसमें से आपको एक भुजा दी हुई है, मान लो ए आपको दिया हुआ कितना है, 20 है। बी आपको ज्ञात करना है, ए आपको दिया हुआ है, तो ए को दूसरी साइड ले जाओ तो यानी 20 आपका दूसरी साइड दूसरी साइड चला जाएगा तो बटा में चल जाएगा, 0 से 0 कट जाएगी, 2 से आपका 56 कट जाएगा, यह आ जाएगा 28, तो 20 कितना आ जाएगा, हाँ ना, ठीक है। हमारे पास दूसरी भुजा कितनी आ जाएगी, यानी बी हमारे पास कितना आ जाएगा, 28 आ जाएगा। तो एक भुजा कितनी आ गई, 20 आ गई, दूसरी भुजा कितनी आ गई, 28 आपकी आ गई, तो दोनों भुजा ज्ञात हो गई हमें 28 और 20। और परिमाप का फॉर्मूला आपको बताया था 2, ठीक है, two into A plus B होता है। तो ए प्लस बी कितने हो गए, ए बी ए प्लस बी आपके 48 हो गए और गुणा दो कर दो कितने हो जाएंगे, 96 आपके हो जाएंगे। तो 96 सेंटीमीटर आपका सही आंसर हो जाएगा। अब क्वेश्चन नंबर 32 है, थोड़ा सा ध्यान से देखें। एक कार्यालय में 20 श्रमिकों की औसत आय 1900 रुपये प्रति माह है। यदि प्रबंधक की आय उसमें जोड़ दी जाए तो औसत आय जो है ये कितनी हो जाती है, 2000 रुपये हो जाती है, ठीक है, 2000 रुपये प्रति माह हो जाती है। तो प्रबंधक की आय आपको ज्ञात करनी है, यानी प्रबंधक मान लो, क्लर्क मान लो या फिर सीनियर मान लो, उनसे बड़ा है। तो आपको बोला है प्रबंधक की आयु कितनी, आय जो है वो कितनी होगी एक महीने की। सिंपल सा क्वेश्चन है। आपको बताया, पहले बोलता है कि 20 श्रमिक यानी कोई 20 बंदे हैं, उनकी औसत आय जो है कितनी है, 1900 रुपये है। अब इन 20 व्यक्तियों की टोटल टोटल जो है, टोटल, ठीक है, टोटल महीने की इनकम निकाल लो। तो उन 20 व्यक्ति हैं, 1900 इनकी महीने की, ठीक है, हर व्यक्ति की एक महीने की कितनी है, उन्नीस सौ उन्नीस सौ रुपए हैं। टोटल रुपए कितने हो जाएंगे, अठतीस हजार हो जाएंगे, ठीक है। 20 को मल्टीप्लाई कर दो उनतीस से, तो 19 दुना कितने होते हैं, अट्ठासी, अठतीस होते हैं, और तीन जीरो कैरी करके आ जाएंगी। अब बोलता है इसमें एक श्रमिक को शामिल कर लिया, तो बंदे कितने हो गए, 20 प्लस एक इक्कीस हो गए। आय कितनी होगी, दो हजार रुपये होगी। पहले 1900 थी, अब 2000 हो गई, तो 2000 मल्टीप्लाई कर दो 21 में से, तो कितने हो जाएंगे, 21 गुना कितने होते हैं, 42 होते हैं, तो कितना हो जाएगा 42 और दो जीरो तीन जीरो कैरी करके आ जाएंगी। जब श्रमिक नहीं था तो आय कितनी थी, ठीक है, टोटल आय कितनी थी, अठतीस हजार रुपये थी। श्रमिक जोड़ा गया, ठीक है, प्रबंधक जोड़ा गया, माफ करिए प्रबंधक जोड़ा गया, तो टोटल कितनी होगी, बत्तालीस हजार रुपये होगी। डिफरेंस कितना हो गया, चार हजार रुपये का डिफरेंस हो गया। यानी प्रबंधक की टोटल आय कितनी है, एक महीने की चार हजार रुपये है। तो सही आंसर क्या रहेगा, ऑप्शन नंबर सी चार हजार इसका सही आंसर रहेगा। अब क्वेश्चन नंबर 33 थोड़ा सा कंफ्यूजन करने वाला है, और ये क्वेश्चन आपका 2019-20 और 2021 में भी जरूर पूछा जाएगा। क्वेश्चन है, एक मीटर लंबे तार के बने वृत्त का क्षेत्रफल क्या होगा। एक नंबर, ठीक है, एक मीटर मान लिया ये है, इसका एक वृत्त बना दिया, तो वृत्त भी कितना हो गया, एक मीटर का हो गया। अब वृत्त जो है, ठीक है, वृत्त इस तरह से होता है, मैं ना, ठीक है, सही बना देता हूँ, इस तरह से आपका वृत्त होता है। कितने मीटर का है, ठीक है, एक मीटर का मान लिया, ये यहाँ से शुरू होता है और यहाँ तक जो है एक मीटर का आ गया। अब आपको आंसर सेंटीमीटर में दिया हुआ, तो एक मीटर को, ठीक है, एक मीटर को सेंटीमीटर में बदलोगे तो कितना आ जाएगा, 100 सेंटीमीटर के बराबर होता है। एक मीटर जो होता है ये 100 सेंटीमीटर के बराबर होता है। और ये बाहर का वृत्त का जो बाहर का हिस्सा होता है ये हमारी परिधि होती है, फिर परिमाप होता है। तो वृत्त की परिधि कितनी होगी, ठीक है, वृत्त की परिधि थी एक मीटर, और एक मीटर जो होता है ये 100 सेंटीमीटर के बराबर होता है। तो हमारे पास परिधि कितनी आ गई, परिधि हमारे पास 100 सेंटीमीटर आ गई। अब वृत्त की, ठीक है, वृत्त है, वृत्त की परिधि का फॉर्मूला क्या होता है, टू पाई आर होता है। तो हमारे पास परिधि दी कितनी है, 100 है। अब दो गुणा बाईस बटा सात बटा आर, आपको आर ज्ञात करना है, अगर क्षेत्रफल ज्ञात करना पड़ेगा, ठीक है। आर ज्ञात करो तो बराबर आपका 100 है, ठीक है, 100 है, 7 को दूसरी साइड ले जाओ तो ये आपका 700 बन जाएगा, ठीक है, यहाँ से कट जाएगा 700 चला जाएगा, और 2 को मल्टीप्लाई कर दो 22 से, कितना बन जाएगा, 44 बन जाएगा, और 44 दूसरी साइड जाएगा तो, तो बटा में चला जाएगा, ठीक है, 44 जो है दूसरी साइड जाएगा तो कितना बन जाएगा, 700 बटा चौतालीस आपका बन जाएगा।
अब इसे काट दोगे, काटना आपका काम है, काट कर आर जो है कितना बन जाएगा, 15.9 समथिंग बन जाएगा। तो अब आपके पास आर आगे कितना बना, 15.9 आपका बना, 15.9 आर आपके पास आ गया। अब वृत्त का क्षेत्रफल ज्ञात करना है, फॉर्मूला क्या होता है, पाई आर स्क्वायर आपका फॉर्मूला होता है, यानी बाईस बटा सात गुणा पंद्रह पॉइंट नाइन गुणा पंद्रह पॉइंट नाइन, ठीक है, पंद्रह पॉइंट नाइन गुणा पंद्रह पॉइंट नाइन। तो आर आपको मैंने बता दिया था पंद्रह पॉइंट नाइन है, तो दो बारी आपका मल्टीप्लाई हो जाएगा आर। अब जो कटता है काट दो, ठीक है, इसमें भी आपको काटने की जरूरत नहीं पड़ेगी, सीधा मल्टीप्लाई करो तो मल्टीप्लाई, ठीक है, इस पूरे को मल्टीप्लाई यानी सॉल्व करोगे तो आपके पास आंसर कितना आ जाएगा, सात सौ पचानवे पॉइंट पैंतालीस, ठीक है, सात सौ पचा सात सौ पचानवे समथिंग आएगा, ठीक है, सात सौ चौरानवे। वैसे मैक्सिमम जो आंसर आता है वो सात सौ चौरानवे पॉइंट, ठीक है, सेवन फाइव समथिंग आता है, पर आंसर जो है आपका किससे मैच कर रहा है, सात सौ पचानवे से मैच कर रहा है। तो सही आंसर क्या रहेगा, ऑप्शन नंबर सी इसका सही रहेगा। अब क्वेश्चन नंबर चौंतीस है, एक काम को ए और बी बारह दिन में, ए और बी कितने दिन में, बारह दिन में, सी और ए कितने दिन में, बीस दिन में, बी और सी, बी और सी कितने दिन में कर रहा है, पंद्रह दिन में करते हैं, ठीक है। ये सभी जो है अल साथ में कर रहे हैं, ठीक है, पहले ए बी कर रहा है, फिर सी ए कर रहा है और बी सी कर रहा है, तो ये इतने इतने दिन में कर रहे हैं। तो आपको पूछा है यदि ये तीनों मिलकर एक साथ काम करें या कार्य करें तो कितने दिन में पूरा कर लेंगे। तीनों का पूछा हुआ है, ठीक है। अब आपको कुछ नहीं करना है, अब आपको यहाँ देखो ए बी, सी ए और बी सी, इन दोनों में, ठीक है, इन सभी में जो ए है, ठीक है, इसमें ए जो है दो बार रिपीट हो रहा है, इसमें सी आपका दो बार रिपीट हो रहा है, बी भी दो बार रिपीट हो रहा है, ठीक है। इन सभी में दो दो जो है, ठीक है, ए और बी और सी, ये सभी जो है दो दो बार रिपीट हो रहे हैं। तो इनमें से आप जो है दो कॉमन निकाल लो, ठीक है, यहाँ से आपने दो कॉमन निकाल लिया। अब आपको क्या करना है, बारह, बीस और पंद्रह का एलसीएम निकाल लो, कितना आ जाएगा, एलसीएम आ जाएगा साठ, ठीक है। एलसीएम आपके पास कितना आ गया, साठ आ गया। अब ए बी का एक दिन का कार्य निकालो, सी ए का आप एक दिन का कार्य निकालो और बी सी का एक दिन का कार्य निकालो। किस तरह से निकालोगे, बारह से काट दो साठ को, तो कितने से कटते हैं, बारह पंजे, बारह पंजे साठ, ये पांच आ गया, ठीक है। बीस से काटो साठ को, कितना आ जाएगा, बीस से काटो साठ को तो कितना आ जाएगा, बीस तिया साठ होते हैं, तीन आ गया। और पंद्रह को काटो, ठीक है, पंद्रह को काटो साठ थे तो पंद्रह चौके साठ आपका आ गया। यानी ए बी, ए और बी का, ए और बी का एक दिन का कार्य कितना है, ठीक है, एक दिन का कार्य पांच है, सी और ए का एक दिन का कार्य तीन है, बी और सी का एक दिन का कार्य कितना है, चार है। अब इन सभी को, ठीक है, पाँच तीन आठ को प्लस कर दो, कितने हो गए, बारह हो गए। ये सभी का, ठीक है, इन सभी का एक दिन का कार्य है। अब इस कार्य को जो है आप मल्टीप्लाई कर दो, ठीक है, माफ करें बटा कर दो, यानी काट दो बारह से, ठीक है, टोटल कार्य से काट दो तो साठ बटा बारह, ठीक है, साठ बटा बारह हो गया। तो ये आपका, ठीक है, याद रखना है, टोटल दिन का कार्य इनका आ गया बारह। इसे आपको डिवाइड कर देना है और जो दो कॉमन निकाला था इससे आपको मल्टीप्लाई कर देना है साठ को। बीस से काट दो, ठीक है, बारह से काट दो, साठ को कितना कितने से कट जाएगा, पांच से, ठीक है, पांच से कट गया और पांच गुणा दो आ गया, ठीक है, पांच गुणा दो गया, पांच दूने कितने होते हैं, दस होते हैं। तो हमारे पास आंसर क्या आ गया, दस हमारे पास सही आंसर रहेगा। यानी ए बी और सी, ए बी सी जो है किसी कार्य को कितने दिन में करेंगे, इसी कार्य को करेंगे दस दिन में, साथ में करेंगे। अब क्वेश्चन नंबर पैंतीस है, एक वृत्ताकार बेलन की ऊंचाई पंद्रह सेंटीमीटर और उसके आधार की त्रिज्या सात सेंटीमीटर है तो उसका आयतन ज्ञात कीजिए। सबसे पहले आपको आयतन का फॉर्मूला ज्ञात होना चाहिए। अगर आपको क्या निकालना है, बेलन का आयतन निकालना है और इसका क्षेत्र, इसका फॉर्मूला जो होता है आपका क्या होता है, पाई आर स्क्वायर एच होता है, जिसमें पाई आपकी वैल्यू दी हुई है, आर भी आपको दी है, ठीक है, आधार की त्रिज्या सात दी हुई है और एच आपके पास ऊंचाई होती है जो कि पंद्रह दी हुई है। अब फॉर्मूले में पुट कर लो, बाईस बटा सात गुणा आर कितना है, सात है, ठीक है, आर कितना है हमारे पास, सात है, सात गुणा सात गुणा पंद्रह, ठीक है, सात गुणा सात गुणा पंद्रह, तो सात से एक सात कट गया, सात को मल्टीप्लाई कर दो, बाईस से कितना आ जाएगा, एक सौ चौरावन आ जाएगा और गुणा पंद्रह कर दो। अब मल्टीप्लाई करो, ठीक है, एक सौ चौरंजा को मल्टीप्लाई करो पंद्रह से तो कितना बन जाता है, दो हजार तीन सौ दस के करीब बन जाता है, ठीक है, दो हजार तीन सौ दस आपका बन जाता है। तो आयतन का, ठीक है, यानी माफ करें, वृत्त के आयतन का क्षेत्रफल, आयतन कितना होगा, ठीक है, बेलन, वृत्ताकार बेलन का जो आयतन होगा वो कितना होगा, तीन हजार तीन हज, माफ करें, दो हजार तीन सौ दस सेंटीमीटर होगा। तो कौन सा ऑप्शन सही रहेगा, ऑप्शन नंबर ए इसका सही रहेगा। अब क्वेश्चन नंबर छत्तीस है, यदि एक टायर की त्रिज्या सात सेंटीमीटर है तो पचास चक्कर को कितने में पूरा करेगी, ठीक है, जो पचास चक्कर है वो कितनी दूरी में तय करेगी। ऑप्शन आपके सामने है, जल्दी से सॉल्व करिए, सही आंसर क्या रहेगा।
तो ये भी क्वेश्चन आपका सिंपल सा है। आपका टायर जो होता है ये गोल होता है, त्रिज्या आपके पास दी हुई, ठीक है, आर आपके पास दिया हुआ है, पर आप आर जो है आपके पास सेंटीमीटर में दिया हुआ, आंसर आपके मीटर में निकालना पड़ेगा। आपको चक्कर निकालना है तो एक चक्कर निकालने के लिए आपको परिधि ज्ञात करनी पड़ेगी। तो सीधी है, वृत्त की परिधि निकालो, ठीक है, वृत्त की परिधि निकालो। वृत्त की परिधि का फॉर्मूला होता है टू पाई आर, ठीक है, टू पाई आर दो गुणा बाईस बटा सात गुणा सात, ठीक है, गुणा कितने हो जाएंगे, सात आपके हो जाएंगे। सात से सात कट गया और दो गुणा बाईस कितने होते हैं, चौतालीस, तो चौतालीस सेंटीमीटर, ठीक है, चौतालीस सेंटीमीटर जो है ये वृत्त की, ठीक है, यानी वृत्त की यानी एक चक्कर की कितनी है, एक चीज एक चक्कर जो है कितने का है, चौतालीस सेंटीमीटर का है। अब आपको एक चक्कर कितने का बन रहा है, ठीक है, चौतालीस सेंटीमीटर का बन रहा है। अब इसे मीटर में कन्वर्ट कर दो तो बटा सौ हो जाएगा, ठीक है, यानी एक मीटर में कितने सेंटीमीटर होते हैं, सौ सेंटीमीटर आपके होते हैं, तो बटा सौ कर दो तो कितना बन जाएगा, पॉइंट चौतालीस आपका बन जाएगा। तो एक चक्कर कितने मीटर के बराबर है, पॉइंट चौतालीस के बराबर है। पचास चक्कर का निकालना है तो गुणा पचास कर दो, तो गुणा पचास करोगे, ठीक है, चौतालीस गुणा पचास करोगे या फिर पॉइंट चौतालीस गुणा पचास करोगे तो कितना बन जाएगा, बाईस मीटर आपका बन जाएगा। तो सही आंसर क्या आएगा, बाईस मीटर आपका सही आंसर आएगा। यानी पचास चक्कर कितने मीटर का लगाएगा, पचास चक्कर जो है बाईस मीटर के लगाएगा। अब क्वेश्चन नंबर सैंतीस है, वह बड़ी से बड़ी संख्या क्या है जिसे तीस, पैंतीस और निन्यानवे को विभाजित करने पर एक समान शेष बचे। सिंपल सा क्वेश्चन है, कुछ आपको नहीं करना है, आंसर आपको जल्दी से बता देता हूँ। तेईस इसका सही आंसर रहेगा। अगर तेईस को भाग करोगे तीस से, सात आपका बचता है। अब तेईस और तेईस को भाग करोगे फिफ्टी थ्री से, तब भी आपका सात शेष बचेगा, और तेईस को भाग करोगे नाइन्टी नाइन से, तब भी आपका सात जो है शेष बचेगा। अब क्वेश्चन नंबर अट्ठतीस आपका आता है, यदि दो संख्याओं का गुणनफल चार हजार सात सौ पच्चीस है और महत्तम संवर्तक यानी एच सी एफ जो है पंद्रह है, तो एल सी एम आपको निकालना है। अब सिंपल सा क्वेश्चन है, कुछ नहीं करना है। पहली संख्या मल्टीप्लाई दूसरी संख्या बराबर है एच सी एफ और मल्टीप्लाई एल सी एम। तो पहली संख्या और दूसरी संख्या मल्टीप्लाई करोगे तो ये गुणनफल बन जाएगा, ठीक है, गुणनफल बन जाएगा जो कि हमें दिया हुआ है, ठीक है। पहली संख्या और दो दूसरी संख्या है, यानी दोनों संख्या का गुणनफल हमें दिया हुआ कितना है, चार हजार सात सौ पच्चीस है। उसमें से एच सी एफ हमें दिया हुआ कितना है, पंद्रह है। एल सी एम आपको निकालना है, ठीक है, मल्टीप्लाई होता है एल सी एम, एल सी एम आपको निकालना है तो पंद्रह को दूसरी साइड ले जाओ, ये आपका बटा में चला जाएगा, और सात हजार माफ करें चार हजार सात सौ पच्चीस बटा पंद्रह ये आपका कट जाएगा, कितना आ जाएगा, तीन सौ पंद्रह आपका आ जाएगा। तो एलसीएम कितना हो जाएगा, तीन सौ पंद्रह आपका एलसीएम हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर उनतालीस है, एक संग, संगीत विद्यालय में सत्तर प्रतिशत विद्यार्थी लड़के हैं, यदि लड़कियों की संख्या पचपन है तो लड़कों की संख्या क्या होगी? ये भी सिंपल सा क्वेश्चन है, क्वेश्चन ज्ञात करना है। टोटल संख्या कितनी है? सौ परसेंट है, उसमें से कितने सत्तर जो है कित क्या है लड़के हैं, बचे कितने तीस परसेंट आपके बचे। तीस परसेंट क्या है, ठीक है, सत्तर परसेंट लड़के थे तो तीस परसेंट कौन सी हैं, लड़कियां हैं, और लड़कियों की संख्या हमें दी हुई है कितनी है, दो सौ पचपन है। लड़कियां संख्या कितनी है, दो सौ पचपन है, प्रतिशत में कितना है, तीस है। तो इसे डिफाइन कर लो, टोटल निकाल सकते हो, तीस को यहाँ मल्टीप्लाई दूसरी साइड ले जाओगे तो ये आपका बटा में चल जाएगा और गुणा सौ कर दो, ठीक है, परसेंटेज का गुणा सौ आ जाएगा। तो आपके पास टोटल जो है, ठीक है, टोटल निकल जाएंगे, टोटल कितने थे, ठीक है। अब आपके पास टोटल क्लास में छात्र कितने थे ये निकल जाएंगे। जीरो से जीरो कट जाएगा, तीन से आपका ये कट जाएगा, ठीक है, तीन से आपका दो सौ पचपन कट जाएगा, दो सौ पचपन कट जाएगा, कितना बन जाएगा, एट्टी फाइव आ जाएगा। तो एट्टी फाइव गुणा दस कितना हो जाएगा, आठ सौ पचास, यानी कक्षा में टोटल छात्र कितने थे, आठ सौ पचास थे, जिसमें से माइनस कर दो दो सौ पचपन जो थे ये क्या थे, लड़कियां थी। अब माइनस करोगे तो कितना आ जाएगा, पाँच सौ पचानवे, ठीक है, पाँच सौ पचानवे क्या है, लड़के हैं, ठीक है। टोटल छात्र कितने थे, आठ सौ पचास थे, जिसमें लड़कियां कितनी थी, दो सौ पचपन थी। आठ सौ पचास में माइनस करो दो सौ पचपन कितना आ गया, पाँच सौ पचानवे आ गया। तो लड़कों की संख्या कितनी है, पाँच सौ पचानवे है। क्वेश्चन नंबर चालीस है, सिंपल सा है, उनतालीस, इकतालीस, तिरतालीस, पैंतालीस, दो प्लस हो रहे हैं, दो प्लस हो रहे हैं, दो प्लस हो रहे हैं, पैंतालीस में दो प्लस होंगे, ठीक है, पैंतालीस में दो प्लस होंगे तो सैंतालीस आपका आएगा, सैंतालीस में दो प्लस होंगे तो फोर्टी नाइन आपका आएगा, तो सैंतालीस इसका सही आंसर रहेगा। अब क्वेश्चन आपका थोड़ा सा ध्यान से देखने, क्वेश्चन बोलता है एक वस्तु को छह हजार आठ सौ रुपये में बेचने पर प्रशांत को पचहत्तर प्रतिशत की हानि हुई, उस वस्तु का क्रय मूल्य ज्ञात कीजिए। सिंपल सा क्वेश्चन है, कुछ आपको नहीं करना है, आपको जो है क्रय मूल्य ज्ञात करना है। क्रय मूल्य का फॉर्मूला था क्रय मूल्य बराबर विक्रय मूल्य गुणा सौ बटा प्लस माइनस लाभ और हानि। आपको माइनस करना है, हानि बोली हुई है तो किस तरह से होगा, विक्रय मूल्य छह हजार आठ सौ है गुणा सौ कर दो और बटा सौ माइनस पचहत्तर कर दो, कितना हो जाएगा, पच्चीस आपका आ जाएगा। तो नीचे आपका पच्चीस आ गया, पच्चीस से आपका सौ कट जाएगा, चार आ जाएगा, ठीक है, पच्चीस से सौ कट गया, चार आ गया, और सिक्सटी एट मल्टीप्लाई फोर, ठीक है, सिक्सटी एट मल्टीप्लाई फोर के तो कितना हो जाता है, दो सौ बहत्तर आपका हो जाता है, और दो जीरो कैरी करके आ जाएंगी तो कितना बन जाएगा, दो लाख माफ करें सताईस हजार दो सौ रुपये बन जाएगा। तो टोटल वस्तु का मूल्य कितना था? दो हजार सात सौ माफ करें सताईस हजार दो सौ रुपये था, ठीक है। जो वस्तु का क्रय मूल्य था वो कितना था? सताईस हजार दो सौ रुपये में था और उसे जो है कितने में बेचा गया? छह हजार अस्सी रुपये में बेचा गया, तो उसे पचहत्तर प्रतिशत की हानि हो गई। क्वेश्चन नंबर पैंतालीस है, वह छोटी से छोटी संख्या ज्ञात करो जिसे पचहत्तर में घटाने पर एक पूर्ण वर्ग बने। अब 175 की बात हो रही है तो 11 का वर्ग कितना होता है? 121 होता है। 12 का कितना होता है? 144 होता है। 13 का कितना होता है? एक सौ उनहत्तर होता है और 14 का आपका एक सौ छियानवे होता है। तो 175 किसके आसपास है? 13 के स्क्वायर के बराबर है और कितना ज्यादा है, ठीक है, कितना ज्यादा है? एक सौ उनहत्तर, ठीक है। एक सौ उनहत्तर और एक सौ पचहत्तर में कितने का गैप है? 6 का गैप है। तो 6 ऑप्शन में दिया हुआ है, हाँ 6 ऑप्शन में दिया हुआ है, यानी ये जो है, ठीक है, एक सौ पचहत्तर में 6 माइनस करने पर जो है ये 13 का वर्ग बन, 13 का वर्ग बन जाता है। तो 6 इसका सही आंसर रहेगा। अब क्वेश्चन नंबर 43 आपका और भी सिंपल है। एक वृत्त की त्रिज्या 28 सेंटीमीटर है, वृत्त का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। और आपके पास दिए हुए वृत्त का क्षेत्रफल ज्ञात करना है, क्या होगा? पाई आर स्क्वायर बाईस बटा सात गुणा अट्ठाईस गुणा अट्ठाईस, सात चौके अट्ठाईस, चार गुणा बाईस करो कितना हो जाएगा? अट्ठासी गुणा अट्ठाईस, ठीक है, अट्ठासी गुणा अट्ठाईस, अट्ठासी को गुणा करोगे अट्ठाईस से तो कितना हो जाता है? दो हजार चार सौ चौसठ आपका बन जाता है। तो वृत्त का क्षेत्रफल कितना हो जाएगा? दो हजार चार सौ चौसठ सेंटीमीटर हो जाएगा। तो कौन सा सही आंसर रहेगा? ऑप्शन नंबर सी इसका सही रहेगा। अब क्वेश्चन नंबर 44 है, एक मोटरसाइकिल 140 मीटर की दूरी 18 सेकंड में तय करता है तो किलोमीटर प्रति घंटे में चाल ज्ञात करनी है। चाल इक्वल टू कितना आता है? दूरी बटा समय। दूरी कितनी है? 140 है, समय कितना है? 18 सेकंड है, मीटर पर सेकंड, ठीक है, ये हमारे पास मीटर पर सेकंड में है, किलोमीटर पर सेकंड में ज्ञात करना है तो मल्टीप्लाई कर दो, क्या 18 बटा पांच मल्टीप्लाई कर दो, 18 से 18 कट गया, 5 से आपका ये कट जाएगा, तो 5 से आपका 140 कटेगा 28 से, ठीक है, 28 से कट जाएगा तो क्या आंसर आ जाएगा? 28 किलोमीटर प्रति घंटा इसका सही आंसर आ जाएगा। अब क्वेश्चन नंबर 45 बोलता है, एक संख्या में वही संख्या तथा पांच जोड़ने पर उत्तर सत्रह आता है तो वह संख्या क्या होगी। माना संख्या x बोलता, ठीक है, माना हमने संख्या है एस एक्स, एक संख्या में वही संख्या यानी x में x जोड़ देंगे तथा उसमें पांच जोड़ देंगे तो कितने के बराबर हो जाता है, यानी हमारे उत्तर कितना आ जाता है, बराबर उत्तर हो गया सतारह। यहाँ दो एक्स हो गए तो ये दो एक्स हो जाएगा, प्लस पांच है ये रहेगा, x के, ठीक है, प्लस के पांच दूसरी साइड जाएंगे, सत्रह में माइनस हो जाएंगे तो ये कितना बन जाएगा, बारह आपका बन जाएगा। तो दो एक्स बराबर है बारह, एक्स ही रहने दो, ठीक है, एक्स यही रहने दो, दूसरी साइड ले जाओ दो को, ठीक है, एक्स यही रहने दो, दो को दूसरी साइड ले जाओ तो बारह बटा दो हो जाएगा, दो से आपका बारह कट जाएगा तो कितना आ जाएगा, एक्स की वैल्यू छः आपकी आ गई, ठीक है, दो से आपका बारह कट गया तो एक्स की वैल्यू क्या आ गई, छः हमारे पास आ गई, यानी वो संख्या क्या है, छः है, ठीक है, छः में छः जोड़ो कितने होते हैं, बारह होते हैं, उसमें प्लस पांच जोड़ दो कितने हो जाते हैं, सत्रह आपके हो जाते हैं। तो क्लियर बात होगी, ठीक है, एक संख्या में वही संख्या जोड़ने पर, यानी संख्या है छः, उसमें वही संख्या जोड़ी, छः प्लस छः कितने हो गए, बारह हो गए, ठीक है, तथा पांच जोड़ने पर उसमें पांच जोड़ दो कितने हो गए, सत्रह हो गए, उत्तर कितना आ रहा है, सत्रह आ रहा है, तो सत्रह इसका सही आंसर रहेगा। अब रीजनिंग का क्वेश्चन है, थोड़ा सा ध्यान से देखिए। क्वेश्चन बोलता है एक आदमी एक किलोमीटर पूर्व की ओर जाता है, ठीक है, यहां से मैं लेता हूं, यहां से वो जा रहा है एक किलोमीटर पूर्व की तरफ जा रहा है, फिर दक्षिण की ओर मुड़ रहा है यानी नीचे की ओर मुड़ रहा है, ठीक है, ये एक किलोमीटर हो गया, फिर वो पांच किलोमीटर मुड़ रहा है, ठीक है, ये पांच किलोमीटर मुड़ गया, फिर वह जा, ठीक है, दक्षिण ओर मुड़ा, फिर वह पूर्व की ओर मुड़ा यानी पूर्व की ओर इस तरफ मुड़ा, कितना चला, दो किलोमीटर चला। फिर बोलता है कि फिर वह उत्तर की ओर मुड़ता है यानी ऊपर की ओर मुड़ता है, कितनी ओर चलता है, नौ किलोमीटर चलता है, यानी ये कितना हो गया, नौ किलोमीटर आपका हो गया। तो बोलता है वो आदमी अपने शुरुआत के चिन्ह से, ये शुरुआत थी के चिन्ह से लेकर कितनी दूरी पर स्थित है, शुरुआत के चिन्ह से कितना दूर है, यानी ये वाली दूरी आपको ज्ञात करनी है, और ये आपका ऐसे बन जाएगा, ठीक है, ऐसे बन जाएगा। तो ये एक किलोमीटर था, ठीक है, इतना जो था इतना आपका एक किलोमीटर था, और ये बीच का गैप जो था ये आपका दो किलोमीटर का था, ये टोटल कितना हो गया, तो ये आपका यहाँ से लेकर यहाँ तक, ठीक है, ये बीच की जो है ये तीन किलोमीटर हो गई, यहाँ तो आपकी टोटल जो थी ये नौ किलोमीटर थी, और यहाँ से, ठीक है, अब थोड़ा सा ध्यान देना कि यहाँ से लेकर यहाँ तक की जो थी, ठीक है, ये पांच किलोमीटर की थी, ठीक है, यहाँ से लेकर यहाँ तक की जो थी ये पांच किलोमीटर की थी, तो ये पांच किलोमीटर है, तो नौ में से पांच निकाल दो, ठीक है, नौ में से पांच निकाल दो तो ये कितने बन जाएगी, चार बन जाएगी। तो आपको इसका ज्ञात करना है, ठीक है, यहाँ से, यहाँ से और यहाँ का ज्ञात करना है, ठीक है, ये चीज आपको ज्ञात करनी है। तो कर्ण लंब और आपको ठीक है पता होगा ना, लंब, आधार और कर्ण, आपको कर्ण ज्ञात करना है, ठीक है, ये वाला ज्ञात करना है। तो इसका फॉर्मूला होता है कर्ण का स्क्वायर इक्वल टू आधार का स्क्वायर, ठीक है, आधार का स्क्वायर प्लस लंबाई या जो भी होता है, ठीक है, लंबाई का स्क्वायर जो आपका यहाँ से था, ठीक है, लंबाई का स्क्वायर। यहाँ आपका कर्ण रहने दो, ठीक है, यहाँ आपका एक कितना आया, एक आपका तीन आया, तीन का स्क्वायर प्लस चार का स्क्वायर, तीन का स्क्वायर नौ होता है प्लस चार का स्क्वायर सोलह होता है, तो कितना आ जाएगा, पच्चीस आपका हो जाएगा। और यहाँ कर्ण का स्क्वायर है, ठीक है, कर्ण का स्क्वायर आपका यही रहेगा। कर्ण का स्क्वायर दूसरी साइड ले जाए तो ये रूट में चला जाएगा। पच्चीस, पच्चीस किसका रूट होता है, पांच का रूट होता है, तो कर्ण क्या आ जाएगा, ठीक है, कर्ण हमारे पास क्या आ गया, पांच आ गया, तो सही आंसर क्या रहेगा, पांच इसका सही आंसर रहेगा। अब क्वेश्चन नंबर तरतालीस है, तीन संख्या का औसत क्या है, सताइस है, दूसरी पहली से तीन गुना है और तीसरी पहली से पांच गुना है, तो संख्या क्या है। सिंपल सा है, अगर ऑप्शन देखो तो आपके पास आंसर आ जाएगा, मल्टीप्लाई भी कर सकते हो पर सीधा ऑप्शन पर भी डिपेंड करता है। बोलता है दूसरी संख्या जो है, ठीक है, दूसरी संख्या जो है ये पहली से कितनी है, तीन गुना है। पहली संख्या देखो, ठीक है, पहली संख्या देखो, इनमें से पहली संख्या जो है, ठीक है, पहली संख्या जो है, पहली संख्या देखनी है दूसरी से कितनी है, दूसरी संख्या जो है पहली से कितनी है, तीन गुना है। यानी जो पहली संख्या होगी ना, माफ करें, जो दूसरी संख्या होगी, जो आपकी दूसरी संख्या होगी वो पहली से कितनी होगी, तीन गुना होगी। पहली संख्या दूसरी से तीन गुना है, नहीं है। पहली संख्या दूसरी से तीन गुना है, नहीं है। पहली संख्या दूसरी से तीन गुनी है, ठीक है, नौ तिया सताइस होते हैं, ठीक है, नौ तिया सताइस यानी है। पहली संख्या दूसरी संख्या से तीन गुनी है, नहीं है, यानी ऑप्शन नंबर एक ही आपका सही हो रहा है। अब इसे कंफर्म किस तरह से करना है, नौ मल्टीप्लाई कितने होते हैं, सताइस आपके होते हैं। ये पहली संख्या होगी, ये दूसरी संख्या होगी। अब तीसरी भी याद कर लेते हैं। अब तीसरी के लिए क्या बोल रहा है, तीसरी पहली से पांच गुना है। जो तीसरी संख्या है, ये तीसरी संख्या जो है कितनी है, ठीक है, ये आपकी पैंतालीस पैसे दी हुई है, ठीक है, यहाँ पर, और पहली से कितनी गुना है, पांच गुना है। नौ पंजे, ठीक है, नौ पंजे कितने होते हैं, पैंतालीस होते हैं, यानी पांच गुना नौ से नौ पंजे पैंतालीस, यानी पहली से कितनी गुना है, पांच गुना भी सही है। तो नौ सताइस पैंतालीस, तो इसका सही आंसर क्या आएगा, नौ सत्ताईस पैंतालीस इसका सही आंसर आएगा। अब क्वेश्चन नंबर अड़तालीस है, एक नौ पच्चीस उनचास, नेक्स्ट आपको ज्ञात करना, नेक्स्ट आपका एक सौ इक्कीस है। किस तरह से आएगा, ए का स्क्वायर तीन का स्क्वायर, पाँच का स्क्वायर, दो का गैप बढ़ रहा है, दो का गैप बढ़ रहा है, तो यहाँ पर सात का स्क्वायर है, सात में प्लस दो करो तो कितना होता है, नौ आपका होता है, तो नौ का स्क्वायर इक्यासी होता है, और नौ में दो प्लस करोगे तो ग्यारह होता है, और ग्यारह स्क्वायर का, ग्यारह का स्क्वायर एक सौ इक्कीस आपका होता है। तो क्या आएगा बीच में, इक्यासी आपका आएगा। अब क्वेश्चन नंबर उनचास है, अरुण ने कहा यह लड़की मेरी माँ के पोते की पत्नी है। सिंपल सा है, जल्दी से बता देता हूँ। ये अरुण है, ये लड़की है, ये माँ है। अब अरुण क्या बोल रहा है, यह लड़की, यह लड़की जो है, ये लड़की जो है मेरी माँ, अरुण की माँ ये है, ठीक है, ये माँ है, ये लड़की है, ठीक है, इस तरह से लिख देता हूँ, लड़की है अरुण के माँ की, ठीक है, यह लड़की मेरी माँ की, अरुण बोल रहा है मेरी माँ के पोते की, यहाँ पर पोता आ गया, ठीक है, ये इसका पोता है, ठीक है, पोता है तो अरुण का, ठीक है, अरुण की माँ का पोता अरुण का क्या लगा, बेटा लगा, तो बोलता है बेटे की पत्नी है, तो अरुण के बेटे की पत्नी अरुण की क्या लगी, ठीक है, पूछ रहा है अरुण का उससे लड़की से क्या संबंध है, तो अरुण का उस लड़की से अरुण की बेटे की पत्नी क्या लगी उसकी, ठीक है, उस लड़की का क्या लगा, ससुर लगा, ठीक है, तो आंसर आएगा क्या, ससुर आएगा। अब क्वेश्चन नंबर पचास और भी सिंपल है, यहाँ आपका आपको दिया हुआ है P E A L A L, ठीक है, ए आर एल, तो पी के लिए क्या कोड हो रहा है, पी के लिए आपका दो यूज हो रहा है, ई देखो यहाँ पर है, ई के लिए चार यूज हो रहा है, ई के लिए चार यूज हो रहा है। अब आपका क्या आता है, एक आपका, माफ करें, ए आपका आता है, तो ए यहाँ पर है, ए के लिए एक यूज हो रहा है, ए यहाँ पर है, ए के लिए एक यूज हो रहा है, ठीक है, ए के लिए एक यूज हो रहा है। अब आपका क्या आ रहा है, नेक्स्ट जो है आपका आर है, आर के लिए क्या यूज हो रहा है, तो आर आपका यहाँ पर आता है, आर के लिए जो है पांच यूज हो रहा है। अब आपका लास्ट बचता है एल, एल यहाँ पर भी है, तीन यूज हो रहा है, तो एल के लिए कितने यूज हो रहा है, तीन यूज हो रहा है। तो क्या कोड बना, चौबीस पंद्रह तीन, चौबीस पंद्रह तीन, यानी ऑप्शन नंबर डी इसका सही रहेगा। अब जल्दी से प्यार से बता दो कि पचास में से आपके कितने सही थे। ज़्यादा डिफिकल्ट नहीं था, ज़्यादा ना तो ज़्यादा हार्ड लेवल का क्वेश्चन था, सिंपल सा क्वेश्चन था और जल्दी से कमेंट करके आपको जरूर बताना है और जल्दी से चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना है। वीडियो देखने के लिए थैंक यू। जय हिंद, वंदे मातरम।